C A A पूरे देश में लागू हो चुका है। ऐसे में कुछ राज्य सरकारों की तरफ से कहा गया है कि वो C A A को अपने राज्य में लागू नहीं करेंगे। पर क्या वाकई ऐसा हो सकता है? इस पर कानून क्या कहता है? या फिर ये नेता सिर्फ लोगों को गुमराह करना चाहते हैं और चुनावों में सियासी लाभ चाहते हैं? ये ऐसे सवाल हैं जिन सवालों का जवाब आज हम आपको देने जा रहे हैं। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ हर्ष भारद्वाज, आप देख रहे हैं श्रेष्ठ भारत। केंद्र सरकार ने हाल ही में नागरिकता संशोधन कानून यानी C A A को लागू करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। इसके साथ ही अब नागरिकता संशोधन कानून देश भर में लागू हो गया है, लेकिन राज्यों में इस कानून को लागू करने को लेकर विवाद बढ़ गया है। पश्चिम बंगाल और केरल जैसे कई राज्यों का कहना है कि वो अपने अपने राज्यों में इस कानून को लागू नहीं करेंगे। दरअसल नागरिकता संशोधन का बिल दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में संसद के दोनों सदनों से पास हो गया था। इसके बाद से इसे लेकर देश भर में बड़े पैमाने पर प्रदर्शन भी हुए। इस कानून के तहत पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश के हिंदू, सिख, जैन, पारसी और ईसाई समुदाय के प्रताड़ित लोगों को भारत की नागरिकता देने का प्रावधान है। लेकिन इसके लिए शर्त है कि ये लोग इकतीस दिसंबर दो हज़ार चौदह से भारत आए हों। फिलहाल केरल और पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्रियों का कहना है कि वो अपने राज्यों में C A A को लागू नहीं होने देंगे। केरल के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन ने जारी बयान में कहा कि चुनावों से पहले C A A के प्रावधानों को अधिसूचित करने का केंद्र का ये कदम देश में अशांति लाना है। गृह मंत्रालय ने लोकसभा चुनाव के ऐलान से ठीक पहले C A A का नोटिफिकेशन जारी किया है, जो दिखाता है कि ये सिर्फ चुनावों के लिए ही किया गया है। वहीं पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री mamata banerjee ने कहा कि ये बीजेपी का काम है। जैसे जैसे चुनाव नजदीक आ रहे हैं वैसे वैसे बीजेपी डर का माहौल बनाना चाहती है, लेकिन हम डरने वाले नहीं हैं। हम बंगाल में C A A लागू नहीं होने देंगे, ये बंगाल है। अब सवाल उठता है कि क्या वाकई ये हो सकता है कि राज्य सरकार अपने यहां C A A को लागू नहीं होने दे सकते? इस पर आखिर कानून क्या कहता है, वो भी हम आपको बताते हैं। दरअसल कोई भी राज्य C A A लागू करने से इनकार नहीं कर सकता, क्योंकि नागरिकता संघ सूची के तहत आता है, ना कि राज्य सूची के तहत। संविधान के अनुसार भारत के राज्य C A A को लागू करने से इनकार नहीं कर सकते। संविधान के आर्टिकल दो सौ छियालीस में संसद और राज्य विधानसभाओं के बीच विधायी शक्तियों को वर्गीकृत किया गया है। ऐसे में राज्यों के पास कोई विकल्प नहीं है, उन्हें संसद की ओर से पारित कानून को लागू करना ही होगा। जहां तक राज्यों की शिकायतों का सवाल है, वो हमेशा सुप्रीम कोर्ट का रुख कर सकते हैं। अगर उन्हें लगता है कि उनके नागरिक अधिकारों का हनन हो रहा है तो वो कोर्ट जा सकते हैं। फिलहाल केंद्र सरकार ने C A A पर कहा है कि कानून के तहत किसी भी भारतीय मुसलमान को नागरिकता साबित करने के लिए दस्तावेज दिखाने की कोई जरूरत नहीं होगी।
गृह मंत्रालय ने जारी बयान में कहा कि caa में ऐसा कोई प्रावधान नहीं है जिससे भारत के उन अठारह करोड़ मुसलमानों की नागरिकता प्रभावित हो जिनको हिंदुओं जितने ही अधिकार हासिल हैं। लेकिन बावजूद उसके caa के खिलाफ कुल दो सौ बीस याचिकाएं दायर की गई हैं। Kerala के Indian Union Muslim League, Trinamool Congress की महुआ मोइत्रा, कांग्रेस नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री जयराम रमेश, ऑल इंडिया मजलिस ए इत्तेहादुल मुस्लिमीन नेता असदुद्दीन ओवैसी, कांग्रेस नेता देवब्रत सैकिया, एन जी ओ रिहाई मंच, Citizens Against Hate, Assam Advocate Association, कुछ कानूनी छात्रों सहित caa के खिलाफ कुल दो सौ बीस याचिकाएं दायर की गई हैं। फिलहाल कोर्ट के अंदर ये तमाम याचिकाएं हैं, लेकिन इन याचिकाओं पर सुनवाई में क्या होगा ये तो आगे आने वाला वक्त ही बता पाएगा। लेकिन अभी किसी भी हाल में राज्यों के पास केंद्र सरकार की ओर से पारित किए गए कानूनों को रद्द करने की शक्ति नहीं है। जो राज्य caa का विरोध कर रहे हैं, संविधान के अनुरूप ऐसा करने की उनके पास कोई शक्ति नहीं है, क्योंकि caa को संविधान की सातवीं अनुसूची के तहत लागू किया गया है। ऐसे सत्तानवे विषय हैं जिन्हें संघ सूची की सातवीं अनुसूची के अधीन रखा गया है, जिनमें रक्षा, विदेश मामले, रेलवे और नागरिकता शामिल हैं। अगर राज्य caa को अपने यहां लागू नहीं करते तो ये एक तरीके से नागरिकों के मूलभूत अधिकारों का उल्लंघन होगा। अगर जरूरत पड़ी तो किसी विशेष राज्य के नागरिक अपने मौलिक अधिकारों को लागू करने की मांग करते हुए अदालत का दरवाजा भी खटखटा सकते हैं, क्योंकि नागरिकता पूरी तरीके से केंद्र सरकार का अधिकार क्षेत्र है। लेकिन संघवाद में ऐसी परंपरा है कि राज्य भी इसमें अपनी भूमिका निभा सकते हैं, लेकिन ये केंद्र सरकार के अधीन ही होगी और ये केंद्र सरकार पर निर्भर है कि वो इसमें राज्य सरकारों को भागीदार बनाए या नहीं। लेकिन अभी फिलहाल किसी भी हाल में राज्य caa लागू करने से मना नहीं कर सकता, लेकिन बावजूद उसके कई राज्य इसे अपने यहां लागू करने से इनकार कर रहे हैं। ऐसे में सवाल उठता है कि क्या वो जनता को गुमराह कर रहे हैं या वो सिर्फ चुनावों में सियासी लाभ लेना चाहते हैं, जो राजनेताओं की हमेशा से फितरत रही है। फिलहाल ऐसी और खबरों के लिए आप देखते रहिए श्रेष्ठ भारत।
श्रेष्ठ भारत पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें श्रेष्ठ भारत।